जी दे जी नहीं तो मरने के बाद काम आया ये सक्ष जिहां कर गोंजिले की कस्तावत तहसिल के छूटे सी का सांगवी में रहने वाले विशाल का सपना कलेक्टर बनने का था वहाँ बीट की पढ़ाई कर रहा था विशाल मोईदी 24 वर्ष की परेजनों ने अपने बीटे वि से मस्तिक्स में बलट का थका जमने से वहाँ छे वर्षों से बिमार था उसका गुजरात में इलाज चल रहा था तीस जुलाई को मुरत्य हो गई और विशाल की बापा अंबरा मोईदी ने कहा कि बेटे ने जीते जी अंगदान करने के बाद उसकी मां सुशिला बाई को ब सिम विदाई थी इसके बाद 31 जुलाई को विशाल के पार्थिव शरीर को सांगवी पैत्रगाव लाकर दौपहर भी माकड़ खेडास्त नर्बदा तट पर विशाल की अंतीस्टी हुई आपके बच्चे की जो डेट हुई है उसमें जो आंग आपने दान किये क्या कुछ करा है यह बताए है कि मैं ग्राम सांगवी पोस्ट करम खेड़ा तेसल कसरा जिला खरगोन का मुख्य निवासे हूं मेरा बालक जो विशाल मुएदे ना 24 वर्स चार महां आज आर दिन का ह हो गया था और वो बीए फाइनल कर चुका था अभी उसने यूपी पीसी की परिक्षा दी थी एसाई की परिक्षा दी की और उसका सपना था कि मैं भी कुछ बनू डीएट का पेपर देते थे ते पच्चिस तारिक को क्रमां का दो खरगोन की स्कुल में उसको दर्द मैं जिल्वानिया से आया तो फिर उसको मने बुलाया में ने वीड़ाज में हरती किया वी राज हस्पितिल में वहा है उसका इलाज करवाया मैं को संतुष्ड नहीं मिली वहां से मैं फिर उस्में पंद्रा थाजा genau खी और मैं उसको अरूंद्ध हस्पितल में ले गया उ मोहां पर उसका इलाज छलता रहा लेकिन मेरीं अम्मेद थी उम्मीदह में मैं शपल नहीं हो सका लेकिन मरा बच्च जो था 2008 से परिस्तान तो उसको नर्स की परिस्तानी थी अठ्रासर में उसका इलाज करवाते करवाते आ रहा हूं मैं इंदोर के अपोलो हस्पिटल में करवाया अरविंदों में फिर धीरज में करवाया फिर जाइडस में उसका इलाज चलता रहता है वहां का डक्टर भगोती बहुत अच्छा नियूरोलाजी था उससे में इलाज करवाता था अभी 28, 29 और 33 दिन में उसमें कई बेवसी उसके दूर नहीं हुए डक्टर ने बता दिया कि या उसका जो सीर है यह नहीं काम कर रहा है तो वह बालक का यही सपना था कि मैं जो असनी दर्द सहन कर रहा हूं तो उसके मम्मे को वह बोल के गया था कि मेरे साथ अगर इसा कभी कि मेरे साथ अगर भविष्य में उसको पता था कि मेरे साथ हो सकता है अगर इसा होता है तो मेरे अंग दान कर देना किसी जरुवत मन को तो दान किये वह उनके दोर हां कर दिये गए हैं जाइड़ा से अस्पिटल बढ़ोधा उसमें पांच अंग दान किये गए हैं हाट है दो फेपड़े हैं दो किड्नी है फिर लीवर है और अपना जो आमईसा ऐसा करके कुल मिला कि साथ अंग दान किये और साथ लोगों को उस मैं टीचर हूँ उसको बाद में को ग्यान नहीं था तो मैं समाज में यह संदेज देना चाहता हूं कि अगर कोई भाई अगर किस बीमारी से अगर किसी अंग से जूज रहा है तो वह एक इसकी साइड है उस पे आप आरगन डोनेशन के इसाब से जो रहता है उस पर आप र किसे जिए गयान मेले क्या नम लिक्ता है आम बारा मुदे आपका लाड़का जो मरा विसाल मुदे आप